हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आप होब यू गाइज आ वेल वेरी वेल सो लेट्स स्टार्ट दो वीडियो एजिकन सी की हमने एक फ्लैक्स लिया हुआ है और इस फ्लैक्स की का साइज है दस वीट बाई आठ वीट एक बड़ी वाल पर हम सैवन रनिंग होर्स बनाने वाले हैं और उसको हमने प्लाइवूड पर लगा लिया च्छे से और फिर लगा कराहिएगा अगर आप बनाने जा रहे हैं तो अब छोटा सा भी बना सकते हैं यह हमने क्लाइंट के साइज के एक अच्छे से लिए नीकषे और द्रॉइं के अंदर रखें वह बिल्कुल भी दिल्कुल भी न निकालें जैसे कि मैंने किया है and then we will start the clay modeling apply the clay and be careful कि आपकी उंगली में कील ना लगी उससे आपको हर्ड हो सकता है so be careful while doing this so ये खुद देख लीजे आप मैंने पीछे स्कार्प्चर को मुझे जल्दी बनाना था इसलिए मैंने थोड़ा उस साइड कर लिया है तब मैंने सोचा कि आपको एक कम्प्लीट होर्स तो बना के दिखाई दूआ जिससे कि आपको सभी का आइडिया लग जाए कम्याए लगया जो सबसित पर्र ahí कृषकर ये-शर नवाधन करना जया को JES लाकाइड करना मैंने से कुछ सोट आज जो को सबसे डां पार्ट है जो पीछे जो पीछ इस साइड है पीछे की इस तो उसको हम डाउन डेप्थ में रखेंगे पीछे की साइड रखेंगे ठीक है वही इस इसको आई वाली जो आई है इसको हम उपर रखेंगे समझने हैं आप ताकि हमारा एक 3D क्रियेट हो जाए खराब ना लगे ऐसे ना लगे कि गर्णन टूटी हुई यह कुछ हमें एक कंपोज करना है कंप्लीट सो कंपोज ऐसे करते हैं देखिए अभी मैं कैसे एक एग्जांपल देता हूं आपको इसकी बोडी है बोडी को हम नीचे डैप्ट में रखेंगे इसका कि इसकी जो आउटर लेयर है उसके उपर और फिर अंदर की साइड लगा रहा हूं आपको ऐसे ही करना है यह सबसे बैस्ट वे है सबसे ईजी तरीका है एक वाल आर्ट मूरल रेडी करने का और आप कुछ भी कर सकते हैं इना कि सिर्फ यही होर्स आप कोई भी ले लीजे औ और यह जो हमने फ्लैक्स लिया है इससे ना बहुत टाइम बचाता है कि हमें ड्रॉइंग नहीं करना पड़ेगा बिल्कुल भी तो टाइम कितना ज्यादा सेव हो जाएगा राइट तो फ्लैक्स यह साइज का फ्लैक्स मुझे पड़ा बारासु रुपे का और पता है मैं जहां पर भी इस फ्लैक्स को प्रिंट कराने जा रहा था पहले इसकी फाइल बनवाई फिर बन प्रिंट कराया तो तीन चार जगों पर मैं गया तो हर जगह से पहले कंप्यूटर पर मुझे सिर्फ इन ही सेवन होर्स की ड्रॉइंग विली मैश वह ऐसे हो गया रहे वह मेर इसी होर्स को देख रहा था तो आप सोचिए कि यह कितने लखी होर्स है हर जगह हम को इसी का फोटोग्राफ देखने के लिए मिल रहा है वो भी उसी दिन जिस दिन हम इसी को बनाने जा रहे हैं सो यह आप लोग भी गरवा सकते हैं अपने घर में मैं मुझे ओर्डर कीजिए मैं यही वाली जो मैं अभी बना रहा हूं इसी को आपके लिए काफी सस्ते में आपके घर में लगा दूँगा तो अभी आप ड्रॉइंग देखते जाएं क्ले मॉडलिंग देखते रही है कैसे है तो हम यह करते करते थोड़ी बाते भी कर लेंगे और आप मुझे से कमेंट में कुछ भी पूश्ट सकते हैं कि कैसे क्या हुआ, कितनी कॉस्टिंग आती है ये कैसे होता है वो, कैसे तो मैं सारे जवाब दूगा आपको ठीक है और आप मुझे इंस्ट्राग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं मैं लिंक डाल दूँ अदिस्क्रिप्शन में आप प्लीज फॉलो मी देयर सो आप हेक्सा ले लीजे इसको फिनिश करने के लिए हेक्सा जब हम चलाते हैं तो हमारे जो अड्डे कड्डे होते हैं वो चले जाते हैं देखी शेप कैसे निकल के आ रहे है ना होर्स का ऐसे ही आपका आएगा ऐसे ही आप सीख पाएंगे आप मुझे और कर सकते हैं और करने के लिए मुझे इंस्ट्राग्राम पर मैसेज कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन में अपना वोट्साप नंबर डाल दूँगा आप वहां कर सकते हैं आई नो कि यह वीडियो बहुत काफी महीने के बाद आया है एक्चली मैं बिजी हो गया था किसी काम में इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाया sorry for that बट अभी हम ट्राय करेंगे कि हम वीडियो डालते रहें बट मुझे आपके motivation की जरूरत है मुझे motivation की जरूरत है आप please चैनल को subscribe कर लिजे अभी आप वीडियो देख रहें नीचे subscribe का बटन दबा देजे जो भी नए हैं वो प्लीज बटन दबा दें और बैल आइकन जो है जो घंटा है आगे उसको all पर सेट कर लें जिससे कि सारे के सारी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच आए और लगे हाथ लाइक भी कर लीजिए और प्लीज अपनों के साथ शेयर कर लेजिए अपने lucky horses की एक ऐसी drawing को share कर रहे है जो में भी किसी को पसंद आ जाये ऐसे sculpture को share कर रहे है ऐसे mural को share कर रहे है जिससे कि किसी की घर में में भी luck आ जाये तो प्लीज ट्राइटू शेयर मा वीडियो मा चैनल, प्लीज तो देखिए बॉड़ी पे हम खले लगा रहे हैं देखिए हमारा फेस जो होर्स का फेस है वो बहार की साइड है समझ रहे हैं आप मैं बाहर और अंदर क्या कह रहा था वो यही है और हमारी बोड़ी नीचे रहेगी according to face हमारी muscles जो है हम उनको create करने हैं उसी के according आप clay लगाईएगा ताकि आपका बाद में time save हो जाए finally आप देखिएगा यह कितना खुबसूरत निगल कर आएगा और second part वीडियो का second part भी आएगा तो उसकी लिए आपको तो subscribe करना ही पड़ेगा बेल आइकन को दबाना पड़ेगा जिससे कि second part आपके notification पैनल में आ जाए और आपको दिख जाए कि second part आ चुका है और आप उसको देख ले लेग्स पे हमें क्या गरना है लेग्स पे हमें सबसे main चीज यह गरनी है कि हमारा सबसे front leg जो है उसको सबसे उपर रखना है वो पीछे की side जा रहा है तो धीरे धीरे perspective में उसको down कर देना है फिर सबसे पीछे वाला लेग उसको सबसे down relief में रखना है और फिर उसके उपर वाला जो लेग है उसको उपर रखना है जिससे कि एक 3D illusion create हो जाए लगे कि हाँ 3D है क्योंकि पीछे वाला पीछे की दिखना चाहिए आगे का आगे दिखना चाहिए जैसे मैं लगा रहा हू होगा दिकी मॉसल्स भी आपको दिख रही है अभी ऐसे ही क्लेए लगाना है हाला कि अच्छी नहीं दिख रही है लेकिन हम इसको finish कर लेंगे with the help of hex blades so यह अच्छा देखेंगा अभी आप वीडियो देखी त्यान से और हाम मैं next वीडियो में next upcoming वीडियो में एक आपके लिए surprise है वो आपको शायद में भी बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि वो हर किसी को अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा सबने बहुत तारीफ की बहुत ज्यादा और तारीफ की जहां तक बात करूँ यह जो horses बन रहे हैं जब इन horses को लगाया गया client के घर में तो उनके यहां जितने भी guest आए उनके हवन हुआ तो उनके जितने भी guest आए हवन के दिन उन्होंने उनकी बहुत तारीफ की बहुत अप्रीशियेट किया उनको बहुत खुशी हुई और आप सोच सकते हैं जब किसी नई चीज को अपने घर में लाते हैं और उसका appreciation हमें मि आप सोच सकते हैं कि अगर मैंने लगा दिया है तो मेरे पास आपके लिए भी यह available ही होगा आप भी मुझे order कर सकते हैं आपके लिए मैं इसको बहुत-बहुत-बहुत कम में बनाने का fiberglass में बनाने का पूरा कोशश करूँगा पूरा का पूरा हो आप मुझे सकते हैं आप वहां से भी मुझे contact कर सकते हैं देखी स्क्रीन पे मेरा नंबर आ जाएगा ओपर की साइट ठीक है तो अब ही हम वीडियो पर आते हैं इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं हमारी बात काफी जादा होगी है तो देखी मॉसल्स मॉसल्स हमें बहुत ध्यान से करनी है जहां सबसे अपर मुसल होता है वहांपर हम अपर पार्ट दिखाना है वह मस्कुलर्ड अगर हमारी घोड़े मस्कुलर नहों थोस्प घोला मझा नहीं आता है। इस काम के लिए हमel पास time कम था था हकर time ज्यादा होता है तो यए अजूबा बन जा था। ho अगर हमें टाइम मिल जाता है तो और ज्यादा लेकिन अभी भी हमने इसमें इतना डिटेल दिखाया है और इसमें बहुत खुशूरत लग रहा है अभी हमने इसमें काफी टाइम दिया है वो जो मैं जिसकी मैं बात कर रहा हूं वो बहुत टाइम लेता है बनने के लिए उसक पूरा कितने डाइमें बनेगा तो वह अलग होता है वह उसका खर्चा काफी ज्यादा आजाता है हम आई बनाते हैं तो हम बैलन्स करके बनाना आप तो क्योंकि दोनों आई बराबर आनी चाहिए और आई का जो हमारा उपर का आइब्रो होता है उसके लिए आप एक क्ले को र लीगी आप मेरी चैनल पर बने रहें के फाइन आर्ट से रिलेटेट बहुत कुछ सीख सकते हैं आपको पता नहीं होगा कि दुनिया में जो भी चीज है न वो सबकुछ क्ले मोड्लिंग के आधारत पर ही बनी है सबसे पहला मोडल जो मुंता है क्ले से ही बनता है ओया कि है काई भी हर ब्रोको ध्यान से बनाना वे ही खुब साना होता है कि हमारी आखी इरैक्ट करती आ है आप कुछ तूस ले लें शार्प टूस लेने कुछ स्ट्छ टूस लेने कुछ साय टूस ले लें जिस्तिक हल्फ से आपको असानी हो जाए है अब देखिए का अप काफी अच्छा बनेगा आप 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 मुस्ल प्रेक्ट हो गया जहां लाइन मारते आप आप ड्रॉइंग की जाएगा क्ले के ओपर भी लाइन मार और असरा के बीच देना क्ले को हटाते गए अपर इसक्राप करते गए तो पहाँ पी मस्ल क्रेट हो चुए यह देखिए आइब्रोग की मस्टल असानी से क्रियेट हो गई अपना हैट्स के मुस्टल क्रियेट हो गया ऐसे धीरे धीरे जितना हम इसमें पेशन्स दिखाएंगा उतना ही मस्टल हमारा क्रियेट हो जड़ाए कुछ ऐसा दिखेगा यह नीचे से और ऊपर से और हमारा सुरत लग अभी हमें इसमें फिनिशिंग टच भी देना है सो क्ले में हैं यह भी फाइबर ग्लास में आप देखिएगा उसके लिए आपको नौटिफिकेशन बैल आइकन को दपा दीजिएगा और प्लीज इस चैनल को जाने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे ब